हेलो एवरीवन, मेरा नाम है RENU KAUSHIK और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमने एक रिसर्च वन लाइनर की एक सीरीज स्टार्ट की हुई है जिसमें मैंने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको बताए हैं, कराए भी हैं। और आज हमारा जो टॉपिक होगा वो होगा हमारा Research Ethics के ऊपर, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आने वाले टाइम पीरियड में मे बी एग्जाम में कुछ क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं। तो आइए बात करते हैं आज के टॉपिक के बारे में जो है हमारा Research Ethics के ऊपर कि Research Ethics क्या होते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Research Ethics की। देखिए, Research Ethics की अगर मैं बात करूँ तो सिंपल वर्ड्स में मैं ethics की बात करती हूँ। Ethics क्या होते हैं? Ethic हमारे क्या होते हैं? वो मॉरल वैल्यूज़ या एक तरीके से वो स्टैंडर्ड जो हमें बताते हैं कि क्या सही है और क्या गलत है। ठीक है, जो हमें सही और गलत में फ़र्क बताते हैं वो हमारे ethics कहलाते हैं। मैं बात करती हूँ Research Ethics की। Research Ethics क्या होंगे? Research Ethics वो स्टैंडर्ड या वो प्रिंसिपल या वो गाइडलाइंस जो हमें बताएँगी एक तरीके से कि क्या सही है और क्या गलत है, कि क्या हमें करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए जब भी हम किसी भी रिसर्च को करेंगे। तो Research Ethics क्या है? Research Ethics गवर्न करती है उन स्टैंडर्ड्स को जिनके बेस पर हम कंडक्ट करते हैं किसी भी साइंटिफिक रिसर्च को। It is important to adhere to ethical principles. ये क्या है? वो एथिकल प्रिंसिपल्स जो एक तरीके से order to protect the dignity, जो प्रोटेक्ट करते हैं डिग्निटी को, राइट्स को और वेलफेयर ऑफ रिसर्च पार्टिसिपेंट। ठीक है, देखिए नॉर्मल लाइफ में भी हमारे, हम जब लाइफ एक तरीके से हमारी लाइफ के भी कुछ रूल्स, कुछ रेगुलेशंस, कुछ स्टैंडर्ड होते हैं जिनके बेस पर हम अपनी लाइफ को जीते हैं। तो ऐसे ही जब एक रिसर्चर रिसर्च करता है, डेटा को कलेक्ट करता है, रिपोर्ट बनाता है, एनालाइज करता है, तो उसे ध्यान में रखना होता है कुछ स्टैंडर्ड्स को, कुछ कोड ऑफ कंडक्ट्स को, कुछ एक तरीके से मॉरल वैल्यूज़ को ध्यान में रख करके उसे रिसर्च करनी होती है। तो उन्हीं को क्या बोलते हैं हम? उन्हीं को Research Ethics कहते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि कुछ एथिकल प्रिंसिपल्स हैं जिनके बेस पर जो है रिसर्च एक तरीके से की जाती है। सबसे पहले हम बात करते हैं ऑनेस्टी की। देखिए, ऑनेस्टी, डेटा को गैदर करते टाइम पर हमें ध्यान में रखना चाहिए कि जो रिसर्चर है उसका ऑनेस्ट होना बहुत ज़रूरी है। अगर एक रिसर्च अपने रिसर्च के साथ ही ऑनेस्ट नहीं होगा तो वो रिसर्च को नहीं कर पाएगा, उसकी रिसर्च में फॉल्सिफिकेशन या मिस इंटरप्रिटेशन वहाँ पर डेफिनेटली आएगी ही आएगी। तो बहुत ही ज़रूरी है कि एक रिसर्चर अपनी रिसर्च के साथ एक तरीके से क्या हो, ऑनेस्ट हो। सेकंड हम बात करते हैं ऑब्जेक्टिविटी की। ऑब्जेक्टिविटी का मतलब क्या है कि खुद से कोई भी इंटरप्रिटेशन या प्रिडिक्शन वहां पर रिसर्चर ना दे। जैसी जो चीज़ है, डेटा जिस तरह से वो गैदर कर रहा है उसी तरह से डेटा को एक तरीके से ले लिया जाए, क्योंकि जब भी हम साइंटिफिक रिसर्च की बात करते हैं तो हम ऑब्जेक्टिविटी को ध्यान में रखते हैं। इंटीग्रिटी की बात करता है third point, integrity. Integrity, integrity क्या होती है? इंटीग्रिटी का मतलब होता है कि सिंसियरिटी, कि जब रिसर्च को हम रिसर्च के करते टाइम पर जो रिसर्चर है उसको ध्यान में रखना होता है कि वो एक सिंसियरिटी के साथ डेटा को कलेक्ट करे, एक अच्छा बिहेवियर रखे अपना। कहने का मतलब है कि जो उसके थॉट्स हैं, जो उसके एक्शंस हैं, वो सेम होने चाहिए।
फोर्थ पॉइंट आता है कॉन्फिडेंशियलिटी। कॉन्फिडेंशियलिटी का मतलब क्या है? मैं अगर एक रिसर्चर हूँ और मैं अगर किसी से डेटा कलेक्ट कर रही हूँ तो डेफिनेटली मेरा ये, मेरी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं सामने वाले पर्सन के डेटा को कॉन्फिडेंशियल रखूँ, प्राइवेसी बना करके रखूँ, ताकि वो एक तरीके से मुझे डेटा को दे सके, एक ट्रस्ट के ऊपर डेटा को दिया जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं ओपननेस। ओपननेस का मतलब क्या होता है? ओपननेस का मतलब होता है कि मेरा जो व्यू पॉइंट है रिसर्च करते टाइम पर मुझे ध्यान में रखना है कि ये रिसर्च ऐसी हो कि मैं इसे शेयर कर पाऊँ, मतलब कि कोई और पर्सन भी मेरी इस रिसर्च का यूज़ कर सकता है। ह्यूमन वेलफेयर, हमेशा जब भी हम कोई भी काम करते हैं डेफिनेटली कि जो रिसर्च की जाती है वो किस लिए की जाती है, ताकि ह्यूमन का वेलफेयर हो सके, किसी के काम आ सके। जो भी रिसर्च आप कर रहे हो उससे कुछ ना कुछ नॉलेज एक तरीके से किसी पर्सन को प्रोवाइड हो। रिलायबिलिटी की बात की जाती है, देखिए दो चीज़ हमेशा याद रखिएगा रिसर्च को करते टाइम पर, एक वैलिडिटी, एक रिलायबिलिटी। वैलिडिटी का मतलब क्या होता है? वैलिडिटी का मतलब होता है कि मान लीजिए मैंने कोई भी, अगर मैं कोई भी इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर रही हूँ, मैं कोई भी टूल यूज़ कर रही हूँ डेटा को कलेक्ट करते टाइम पर, तो मुझे ध्यान में रखना है कि वो टूल वही मेजर करे जिससे वो मेजर करना चाहता है। वैलिडिटी का मतलब होता है एक्यूरेसी, वहीं रिलायबिलिटी का मतलब होता है कंसिस्टेंसी। मतलब कि कंसिस्टेंसी का मतलब क्या है? कंसिस्टेंसी का मतलब है कि मेरा डेटा मुझे सेम रिजल्ट प्रोवाइड कर रहा है या नहीं। मैंने जो भी इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया है, अगर मैं उसे एक से ज़्यादा टाइम पीरियड के अंदर यूज़ करती हूँ तो क्या वो मुझे सेम कंसिस्टेंसी के साथ रिजल्ट प्रोवाइड करता है या नहीं करता है। उसके बाद केयरफुलनेस की बात आती है कि जब भी मैं डेटा को गैदर करूँगी तो मुझे बहुत ध्यान रखना है हर चीज़ का। नॉन डिस्क्रिमिनेशन, मैं किसी के साथ किसी भी तरह का, ना ही सेक्सुअलिटी के बेस पर, ना ही उसके नेशन के बेस पर, ना ही उसके प्लेस ऑफ बर्थ के बेस पर, किसी भी तरह का किसी भी पार्टिसिपेंट के साथ कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं करूंगी। एज अ रिसर्चर मुझे इन पॉइंट्स का बहुत ही ध्यान रखना होता है। तो ये कुछ प्रिंसिपल्स हैं जिनको एक रिसर्चर को ध्यान में रख, रखना होता है रिसर्च को करते वक्त। उसके बाद हम बात करते हैं रिसर्च मिसकंडक्ट। देखिए रिसर्च मिसकंडक्ट का मतलब क्या होता है कि एक तरीके से रिसर्च को करते टाइम पर आपको कुछ चैलेंजेस फेस करने होते हैं। अपनी रिसर्च को करते टाइम पर ध्यान में रखना होता है कुछ चीज़ों का। वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है, वो कौन कौन से एलिमेंट हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं फैब्रिकेशन। देखिए पहले मैं इन तीनों का मतलब आपको समझा देती हूँ, उसके बाद मैं स्लाइड पर जाती हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं फैब्रिकेशन की। फैब्रिकेशन का मतलब क्या होता है? फैब्रिकेशन का मतलब होता है मेकिंग अप डेटा और रिजल्ट। एक तरीके से डेटा को गैदर नहीं किया जा रहा है, डेटा को कलेक्ट नहीं किया जा रहा है, बल्कि डेटा को बनाया जा रहा है। एक तरीके का मिसकंडक्ट है। सेकंड, फॉल्सिफिकेशन। फॉल्सिफिकेशन का मतलब होता है मैन्युपुलेशन। वर्डिंग से याद रखिएगा, मैं जिन जिन वर्ड्स पर अंडरलाइन कर रही हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉल्सिफिकेशन का मतलब क्या है? मैन्युपुलेशन या एक तरीके से चेंज कर देना। प्लेगरिज्म का मतलब क्या होता है? प्लेगरिज्म का मतलब होता है कि आप किसी दूसरे पर्सन के आइडियाज़ को या उसके प्रोसेस या उसके रिजल्ट्स को या उसके वर्डिंग्स को यूज़ कर रहे हैं अपनी रिसर्च के अंदर। सिंपल वर्ड्स में तो हुआ इनका मतलब ये। अब हम बात कर लेते हैं कि फैब्रिकेशन क्या होता है। देखिए फैब्रिकेशन का मतलब क्या होता है? फैब्रिकेशन का मतलब है कि चीज़ें जैसी हैं वैसी उनको रिप्रेजेंट नहीं किया जा रहा है, आपने अपनी तरफ से कुछ ना कुछ बना दिया है। फैब्रिकेशन का सिंपल वर्ड्स में मतलब होता है बिल्डअप करना कुछ या कुछ कंस्ट्रक्ट करना।
फॉल्सिफिकेशन का मतलब क्या होता है कि आपने अपनी तरफ से कुछ ना कुछ मैनिपुलेशन कर दिया है, चेंजिंग कर दिया डेटा के अंदर। डेटा वैसा नहीं था जैसे आपने उसको चेंज कर दिया है, अब आप उसके बेस पर अपनी रिजल्ट, अपनी रिपोर्ट बना रहे हैं, अपनी रिसर्च कर रहे हैं। प्लेगरिज्म का मतलब क्या होता है? प्लेगरिज्म का मतलब होता है आप किसी दूसरे पर्सन के आइडियाज़ को यूज़ करके अपने रिसर्च के अंदर उनको यूज़ कर रहे हैं। तो ये सारी क्या है, ये रिसर्च मिसकंडक्ट के अंदर आती हैं। आप ऐसा रिसर्च के अंदर नहीं कर सकते हैं, आपके Research ethics आपको ये अलाउ नहीं करते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं आपका प्लेगरिज्म के कुछ टाइप्स हैं। नेक्स्ट टाइम जो आपका आने वाला जो सेशन है उसके अंदर क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं। वैसे तो ये पॉइंट जो है, ये वैसे टॉपिक बहुत ही ईजी है, लेकिन इस पॉइंट, इस टॉपिक के भी लेयर्स हैं जिनसे क्वेश्चन डायरेक्ट बन सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्लेगरिज्म के टाइप्स की, जिनमें सबसे पहला आता है हमारा इंट्राकॉर्पल टाइप। देखिए इंट्राकॉर्पल का मतलब क्या होता है, अगर एक कैंडिडेट या एक स्टूडेंट कॉपी कर रहा है from another student in same submission, अगर किसी पर्सन के डेटा को आप कॉपी कर रहे हो और सेम सबमिशन आपने कर दिया है अपनी रिसर्च के अंदर, वो क्या कहलाता है, इंट्राकॉर्पल कहलाता है। वहीं पर एक होता है एक्स्ट्रा कॉर्पल। एक्स्ट्रा कॉर्पल, कॉर्पल का मतलब क्या होता है कि जब एक कैंडिडेट कॉपी कर रहा है लेकिन किसी और कैंडिडेट से नहीं, बल्कि कहाँ से, एक्सटर्नल सोर्सेज से, लाइक बुक्स एंड किसी भी इंटरनेट की साइट से, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं, एक होता है ऑटो या सेल्फ प्लेजरिज्म, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आता है। ऑटो और सेल्फ प्लेजरिज्म का मतलब क्या होता है कि जब आप प्लेगरिज्म कर रहे हो किसी पर्सन की, किससे, किसी भी पर्सन की एक तरीके से रिसर्च से, लेकिन उसको बिना उसके बताए हुए, कहने का मतलब है आपने किसी का डेटा चुरा लिया बिना उसकी एक्नॉलेज के, तो एक तरीके से ये क्या हो गया, ये भी प्लेगरिज्म का टाइप हो गया। लेकिन यहाँ पर एक लास्ट पॉइंट दिया हुआ है, इसको ध्यान में रखिएगा कि research misconduct does not include honest error और डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन। अगर एक रिसर्चर के या दूसरे रिसर्चर के ओपिनियन में डिफरेंसेस हैं, या फिर आपने कोई भी, आपने, आपने कोई भी एरर हुई है आपसे, लेकिन वो एक तरीके से आपकी ऑनेस्ट की, ऑनेस्टी की वजह से कोई एरर हुई है, तो वो मिसकंडक्ट के अंदर या वो प्लेगरिज्म के टाइप्स के अंदर इंक्लूड नहीं किया जाएगा। इसके अंदर मेनली तीन, इंट्राकॉर्पल, एक्स्ट्रा कॉर्पल और ऑटो प्लेगरिज्म को शामिल किया जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं Research ethics के अंदर थ्री ऑब्जेक्टिव्स हैं जिनको ब-, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, जो एक तरीके से सबसे पहले हम बात करते हैं कि पहला क्या बोलता है कि प्रोटेक्टिंग ह्यूमन पार्टिसिपेंट्स। देखिए जब भी एक रिसर्चर रिसर्च करता है तो उसको ध्यान में रखना होता है कि जो उसके ह्यूमन पार्टिसिपेंट्स हैं वो एक तरीके से प्रोटेक्ट हों, ऐसा ना हो कि जो आपकी रिसर्च है वो एक तरीके से सामने वाले पर्सन के लिए हार्मफुल हो, ठीक है। इंश्योर करना होता है कि वो रिसर्च इस मैनर में की गई हो कि वो सर्व करे आपके नेशन को भी, आपके ग्रुप ऑफ पीपल को भी और आपकी सोसाइटी को भी। और थर्ड बोल रहा है कि आपको ध्यान में रखना है कि कितना रिस्क और बेनिफिट हुआ आपको इस रिसर्च को करते टाइम पर, आपको कॉन्फिडेंशियलिटी को ध्यान में रखना है और इन्फॉर्म कंसेंट, जिस भी पर्सन के डेटा को आप यूज़ कर रहे हो डेफिनेटली आपको उससे पूछकर उसकी कंसेंट लेनी होगी उसके डेटा को यूज़ करते टाइम पर, उसकी विदाउट कंसेंट से आप उसके डेटा को यूज़ नहीं कर सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पर मैंने दो प्रैक्टिस क्वेश्चन दिए हुए हैं जिनके बेस पर आपका ये टॉपिक में भी क्लियर हो जाए। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं, पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि which statement is incorrect about the research ethics. कौन सा स्टेटमेंट है जो Research ethics के बारे में इनकरेक्ट है? सबसे पहला है बेनिफिट रिस्क असेसमेंट, सेकंड है inform consent, third is privacy and confidentiality, fourth is concept of right and wrong behaviour. अगर मैं बात करूं तो आपको पता होगा मैंने इन चारों की बात जो है Research ethics के अंदर की है कि इनका होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर यहाँ पर क्या हुआ, नन ऑफ द अबव यहाँ पर क्या है, इसका आंसर है। ठीक है, ये क्लियर हुआ होगा आपको इस, इस क्वेश्चन से यहाँ पर। सेकंड क्वेश्चन अगर मैं बात करती हूँ आपका, तो सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है कि what do you mean by intracorporeal plagiarism. यहाँ पर इन ऑप्शंस को एक तरीके से पॉज करके वीडियो को ऑप्शंस को ध्यान में रखिएगा और खुद से आंसर कीजिएगा कि हर एक लाइन से एक ना एक क्वेश्चन बन रहा है। देखिए, सबसे पहले मैं बात करती हूँ, पहला ऑप्शन क्या कहता है कि plagiarism citing one's own work without acknowledgement. आप किसी के विदाउट एक्नॉलेजमेंट के उसके डेटा को यूज कर रहे हो, ये किस तरह का प्लेगरिज्म है? ये है आपका सेल्फ या ऑटो प्लेगरिज्म। सेकेंड मैं बात करती हूँ plagiarism where candidate copy data from all and external sources like books and W W W. मैंने क्या बताया था आपको कि अगर आप किसी इंटरनेट साइट का या किसी एक्सटर्नल सोर्सेज का यूज कर रहे हो तो वो आपका कौन सा होता है, एक्स्ट्रा कॉर्पल प्लेगरिज्म होता है। थर्ड बात करते हैं plagiarism in case of student copies from another student in same submission. Answer कौन सा है आपका? आंसर है आपका थर्ड, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, इंट्रा कॉर्पोरल कॉर्पल का मतलब क्या था कि एक पर्सन या एक कैंडिडेट दूसरे पर्सन की कैंडिडेट की कॉपी कर रहा है एक तरीके से, तो वो क्या कर रहा है आपका इंट्रा कॉर्पल प्लेगरिज्म है। अब लास्ट पॉइंट को भी ध्यान में रखिएगा कि लास्ट पॉइंट क्या कहता है। देखिए लास्ट पॉइंट क्या कह रहा है कि मेकिंग अप और result and recording of reporting them. आपको पता होना चाहिए कि जो लास्ट पॉइंट है वो आपका फैब्रिकेशन कहलाता है। मैंने बताया था ना, डेटा को आप क्या कर रहे हो, डेटा को आप कलेक्ट नहीं कर रहे हो बल्कि आप डेटा को बना रहे हो यहाँ पर किसी तरह से मिसकंडक्ट करने के लिए। तो ये कौन सा हो गया आपका, ये आपका हो गया आपका फैब्रिकेशन। तो ये भी एक तरीके से इसके अंदर आता है। अब बात कर लेते हैं आपके, सो I hope ये आपको क्लियर uh, हुआ होगा जितना भी मैंने uh, पूरी वीडियो में आपको समझाने की कोशिश करी है। ये था हमारा Research ethics का पूरा टॉपिक। ये कंप्लीट टॉपिक है जहां से डेफिनेटली क्वेश्चन बन सकते हैं। तो थैंक यू सो मच।